दोस्तो चर्म रोग प्वचा से संबदी संक्रमन होता है ये विकार मानों प्वचा को प्रभाइट करता है जिसमें ब्यक्ति को कई परकार की परिसानियों का सामना करना पड़ता है इसे ही चर्म रोग कहते हैं इस रोग को एजीमा भी कहते हैं ये कई परकार की होती है इसके बारे मैं हम इस वीडियो में बात करेंगे चर्मरोग आपके चेहरे, हाथ, पैर, कमर या फिर सरी की किसी भी अंक में हो सकता है लेकिन इसके बचाओ के भी कई तरीकी हैं जैसे कि आपको इसे बचने के लिए अपने खान पर भाइन ध्यान देना चीए जिसके चलते आपको परेज भी करना पड़ता है और आपको अपनी तवचा के अंसार किसी भी चीज का चुनाव करना पड़ता है चाहिए वह कोई खाने की चीज हो या फिर तवचा समबनी कोई प्रोडक्ट हो चर्मरोग क्या है? चर्मुरोग कई काणों से होती हैं और इसके बहुत से लक्षण होती हैं जैसे कि इसमें आपकी तवचा पर लाल रंग के दानी, रूखी और सुकी तवचा, अलसर, जलन और खुजले हो जाती है अधितर स्किन रोग परत से सुरू होती हैं ये कही बार दर्दनाग भी होती हैं और कई कभी तो कभी कभी बिना दर्द वाले भी होती हैं चर्म रोग वैसे तो कई परिकार की होती हैं जैसे एजीमा, रोसिक्का, सौफिक, डियर्मेटीज, फैसोरिस, चिकन पॉक्स, रिंग वाम, केलोडिला, हैंड चर्म रोग से कैसे परहेज करें चर्म रोग एक ऐसा रोग है, जिसमें आपको बहुत सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे आपको खाने पेने की चीज़ों में परहेज करना पड़ेगा साथ में और बहुत सी बातों का ध़्या रगना होता है तब याप चर्मस रोग यानि स्कीण प्रॉल्ब्लम से बचाव कर सकते हैं केमिकल युक तो खादे पाड़ार्ट केमिकल वाले खाने से घमिसा बचे हैं और इसका शेवन बहुत ही कम मातरह में करें अपनी स्किन पर मार्किल प्रूडक्टी के कम इस्तिमाल करें और घरेलों नुसके ही अपनी तवचा पर इस्तिमाल करें नातिय समय कोई भी माइल्ड भेस वास का इस्तिमाल करें चो आपकी तवचा सहन कर सके केवर वही कपड़े पहने जैसे सूती कपड़ा सभी तवचा के लिए आरंधायग होता है दाने हो जाने पर उन्हें बार बार नौच हुएं वन्ना ये और ज्यादा परभायत होती हैं केवल डॉक्टर की सला से ही दानों पर दवाई का इस्तिमाल करें गंदगी से परहेज करें वो साप सपाय का विशेज ध्यान कहें जैसे रोज ना है वो अपने विश्टर की चादर भी जल्दी से जल्दी बदल दें अत्यदिक खटा नौँ खाएं और अधिक तेल युक्त खाना नौँ खाएं पैकेट वाली किसी भी खाने की चीज से दूर रहें तवचा रोग जैसे सुराज से या अन्य मुहासे होनी पर अलकोल का सेवन तुरंत त्याग दें कार्बो हाइडरेट युक्त चीजों का अधिक सेवन ना करें कि अधिक युक्त तुरं खाएं और युक्त